Hey guys, welcome to my magic channel Hindi magic tricks. तो गाइज आज के इस मैजिक वीडियो में मैं आपको एक paper magic trick करके दिखाने वाला हूं। गाइज वैसे तो मैंने इस चैनल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा paper magic tricks की वीडियोस अपलोड कर रखी हैं, लेकिन जो आज की magic trick है वो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि इस paper magic trick में मैं एक paper को आपकी आंखों के सामने फोल्ड कर दूंगा, एक छोटा सा बॉल उसका बना के, और उसे मैं हवा में उड़ा दूंगा। तो चलिए गाइज देख लेते हैं जल्दी से इस magic trick को। और हाँ गाइज, इसे मैं आपको सिखा भी दूंगा वीडियो के एंड में, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं क्या है ये magic trick और आप इसे कैसे कर सकते हैं। तो गाइस इस मैजिक को करने के लिए हमें चाहिए एक paper, ठीक है। तो इस paper को मैंने फाड़ा है अपनी डायरी से। आप कोई भी paper इस मैजिक को करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज आज के इस मैजिक वीडियो में मैं इस paper को सबसे पहले आपकी आंखों के सामने छोटी सी बॉल बना दूंगा और इस बॉल को आपकी आंखों के ही सामने मैजिक से हवा में उड़ा दूंगा। तो चलिए गाइज मैं मैजिक स्टार्ट करता हूं, लेकिन उससे पहले गाइज मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को अगर आपने थोड़ा सा भी मिस कर दिया, थोड़ा सा भी स्किप किया, तो आपको ये मैजिक समझ में नहीं आएगा। तो सीरियसली अगर आप इस मैजिक को सीखना चाहते हैं तो वीडियो पूरा देखें। तो चलिए सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इस paper को आपकी आंखों के सामने फोल्ड कर देता हूं। और हाँ गाइज, मैं आपको एक बार चेक करा देता हूं, paper सही से चेक कर लीजिए, आगे पीछे ऊपर नीचे जहां भी आपको देखना है। अभी मैं आपको अपने हाथ चेक करा देता हूं, देख लो मेरे हाथों में कुछ भी नहीं है, कोई रस्सी वगैरह मैंने नहीं बांधी है इस paper के साथ में, जिससे इसे मैं हवा में उड़ा पाऊँ। तो चलिए अभी मैं आपको ये paper पहले बॉल बनाता हूँ और इसे फिर बाद में मैं हवा में उड़ा दूंगा। तो चलिए गाइज मैजिक स्टार्ट करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ गाइस कि सबसे पहले इस paper को लेता हूं और इसको फोल्ड करके एक छोटी सी मैं बॉल बना देता हूं, ठीक है। तो इस paper की बॉल बनाना गाइस कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, इसको सिर्फ ऐसे पकड़ना है और इसको करना है कुछ इस तरीके से फोल्ड, ठीक है। तो इसकी एक छोटी सी बॉल मैंने बनानी है, तो देखते हैं कि कैसी बॉल मैं बना पाता हूं आज। हाँ, तो अब बॉल बन चुकी है, ठीक है। तो गाइज इसे रखता हूं मैं नीचे टेबल पे, टेबल तो दिखाई नहीं दे रही है, तो मैं इसे अपने हाथ में रखता हूं, ठीक है, ताकि आपको ये दिखाई दे। वन टू थ्री आबरा का डाबरा मैजिक करता हूं थोड़ा सा इसके ऊपर। तो गाइज अब इसे मैं हवा में उड़ाऊंगा धीरे धीरे बॉल को, ठीक है। तो देख सकते हो बॉल मेरे हाथ में है और अब होगा यहाँ पे मैजिक। तो जैसा कि गाइज आप देख सकते हो कि बॉल अब हवा में उड़ने लगी है, देख सकते हो गाइज। तो अभी मैं आपको इस साइड से ऐसे दिखा देता हूं, देख सकते हो बिल्कुल हवा में है ये बॉल, आबरा का डाबरा, देख सकते हो गाइस ये बिल्कुल बॉल हवा में उड़ रही है, ठीक है। देख सकते हो गाइस कुछ भी इसमें बांधा हुआ नहीं है मैंने, ठीक है, कुछ भी बांधा हुआ नहीं है, बिल्कुल हवा में ये बॉल उड़ रही है।
ठीक है, देख सकते हो, कहीं से भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बॉल बिल्कुल हवा में, आपको रस्सी वगैरह दिखाई नहीं दे रही होगी। तो गाइज इस मैजिक को कैसे किया जाता है अब मैं आपको बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो में बने रहिए। तो गाइज मुझे पता है कि आज की magic trick आपको अच्छी लगी है और आप इस मैजिक को सीखना चाहते हैं, लेकिन गाइज उससे पहले मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करके अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर जरूर करें। और हाँ गाइज, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे ऐसे ही मैजिक के वीडियोस देख के मैजिक सीखने के लिए। तो गाइज मैं आपको बता दूं कि इस मैजिक को करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। अगर एक छोटा बच्चा भी इस वीडियो को एंड तक देखेगा बिना स्किप किए तो वो भी आसानी से इस मैजिक को सीख पाएगा। तो चलिए गाइज अभी आपको बता देता हूं कि कैसे मैंने इस मैजिक को किया था और आप कैसे कर सकते हैं। तो गाइज केवल इसी मैजिक को करने के लिए मैंने परचेज किया था सुमन मैजिक शॉप से इस इनविजिबल लूप को, ठीक है। तो ये जो लूप्स है गाइज बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हो वन टू थ्री फोर, यहाँ पे फोर बची हैं, मैं इसमें आती हैं फाइव लूप्स, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक पेन रखी है अपने हाथ में, कुछ इस तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ। अभी शायद आपको दिखाई दे रही होगी जो लूप है, देख सकते हो कॉर्नर पे देखो, अभी थोड़ा सा आपको दिखाई दे रही होगी। तो गाइस हाथ में ये बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है और अब मैजिक आप दिखाओगे तो ये बिल्कुल भी शो नहीं होगी किसी को भी, नज़दीक से भी, ठीक है। इतनी ज़्यादा पावरफुल होती है, इतनी ज़्यादा इनविजिबल होती है ये। तो आपको गाइस इस मैजिक लूप को खरीदना पड़ेगा और लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सुमन मैजिक शॉप का, वहां से जाके इस लूप को आप परचेज कर लीजिए और आसानी से इस मैजिक को आप कर पाएंगे। और गाइज इसके साथ काफ़ी ज़्यादा magic trick करी जा सकती हैं। एक मैंने कुछ दिन पहले चश्मे को हवा में उड़ाने का जादू किया था, तो वो इसी मैजिक लूप के थ्रू किया था। तो चलिए गाइज अभी आपको मैं बता देता हूं कि इससे मैंने मैजिक कैसे किया था। तो अभी यहाँ पे मेरे पास आप देख सकते हो एक धागा है, ठीक है। इसकी मैंने एक छोटी सी लूप बनाई हुई है और इसे मैं पहन लेता हूँ इनविजिबल लूप की जगह पे, क्योंकि गाइज अगर वहाँ यहाँ पे मैं उस लूप का यूज़ करूँगा तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, आप मैजिक नहीं कर पाओगे। इसलिए आपको सिखाने के लिए सिर्फ मैं ये एक धागा यूज़ कर रहा हूँ मोटा। आपको जब ये मैजिक करना है तो गाइज आप इनविजिबल लूप के थ्रू ही करना और आप इसे खरीद सकते हैं, लिंक मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो चलिए अभी मैं आपको सिखाता हूँ मैजिक मैंने कैसे किया। तो मैंने कुछ इस तरीके से आपको paper शो कर दिया, देखो मेरे पास यहाँ पे एक paper है और गाइस बातों बातों में मैंने कुछ इस तरीके से लूप को डाला paper के अंदर, कुछ इस तरीके से देख सकते हो, और कुछ इस तरीके से इस paper को मैंने यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर दिया बातों बातों में, ठीक है। तो जो paper फोल्ड हो गया है बिल्कुल धागे के अंदर, ठीक है। तो धागा बीचों बीच चला गया है, अब ये धागे में बंध गया है paper, ठीक है। और फिर मैं अपने हाथों में इसे रख लेता हूँ इस तरीके से और फिर धीरे धीरे मैजिक करता हूँ और इसे उड़ा के आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हो गाइज। तो गाइज ये जो मैजिक है इसे करना बहुत ज़्यादा आसान है अगर आप इनविजिबल लूप को परचेज कर लेते हैं। गाइज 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 रुकिए, मुझे पता है कि आपने इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर जरूर कर दिया होगा मुझे सपोर्ट करने के लिए, और हाँ लाइक के बटन को दबाना ना भूलें। तो चलिए गाइज मैं मिलता हूं आपसे कल एक और नए मैजिक वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, बाय।